चलिए आज बनाते हैं भिंडी की डिफरेंट तरीके से बहुत ही स्वादिष्ट सब्जी। आप इसे एक बार ज़रूर ट्राई करें। जिन्हें भिंडी खाना बिल्कुल पसंद नहीं वो भी अंगुलियां चाटते रह जाएंगे। हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगेगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा जिससे हमारे वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे। तो चलिए bhindi ki sabji बनाना हम शुरू करते हैं। हमें 400 ग्राम जितना भिंडी लेना है। इसे धोकर इसका हमें मॉइस्चर को सुखा लेना है। इसे हमें कट कर लेना है थोड़े बड़े-बड़े टुकड़ों में। सारे भिंडी कट चुके हैं। इसमें डाल देना है एक चौथाई छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चौथाई छोटी चम्मच हमें नमक डाल देना है। इन सबको हमें मिक्स कर लेना है इस तरीके से। तो अभी आप देख सकते हैं भिंडी में मसाले मिक्स हो चुके हैं। कढ़ाई में डाल देना है तेल, लगभग तीन से चार चम्मच जितना तेल गरम हो चुके हैं। अभी हमें इसमें भिंडी को डाल देना है। भिंडी को हमें चला लेना है। भिंडी को हमें तब तक भुनना है जब तक भिंडी लगभग सत्तर से अस्सी परसेंट तक सॉफ्ट ना हो जाए। थोड़े थोड़े देर में हमें इसे चलाते रहना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। एक बार इस तरीके से bhindi ki sabji ज़रूर बनाइएगा। अभी आप देख सकते हैं भिंडी का क्वांटिटी कम हो चुका है, ये सॉफ्ट हो चुके हैं। तो हमें भिंडी को निकाल लेना है और वापस कढ़ाई में हमें लगभग एक चम्मच जितना तेल डाल देना है। इसमें हमें डाल देना है सात से आठ लहसुन की कलियां, आधा इंच अदरक। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें इसमें डाल देना है एक बड़ा साइज़ का कटा हुआ प्याज, रफली काट कर डालना है। इसे हमें चलाते हुए हल्का भून लेना है लगभग एक से डेढ़ मिनट के लिए। प्याज को भूनते हुए लगभग डेढ़ मिनट हो चुके हैं। प्याज हल्का भून चुके हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है एक बड़ा साइज़ का रफली कटा हुआ टमाटर। इसे हमें चला लेना है। अभी हमें गैस का फ्लेम लो टू मीडियम रखना है और थोड़े थोड़े देर में इसे हमें चलाते रहना है। मैं हरी मिर्च डालना भूल गई थी तो मैं अभी डाली हूँ, आप पहले भी डाल सकते हैं। थोड़ी देर और इसे हमें भून लेना है। टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, ये भून चुके हैं। इसे निकाल लेना है और ठंडा होने के बाद हमें इसे पीस लेना है। अभी वापस हमें कढ़ाई में डाल देना है तीन से चार चम्मच जितना तेल को। तेल गरम हो चुके हैं। एक चौथाई छोटी चम्मच हमें जीरा डालना है। जीरा ब्राउन हो चुके हैं। अभी हमें इसमें थोड़ा सा दालचीनी, एक तेज पत्ता, एक लाल मिर्च डाल देना है। थोड़ा सा हींग डालना है। अभी हमें इसमें पीसे हुए puree को डाल देना है। गैस का फ्लेम लो कर लेना है। मसाले डाल लेना है। एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा छोटी चम्मच जीरा पाउडर, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी छोटी चम्मच काश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डालें। भिंडी में पहले भी नमक डाला हुआ है तो उसी अकॉर्डिंग आप इसमें नमक को डालें। अभी हमें इसे चला लेना है। हमें मसाले को तब तक भुनना है जब तक मसाले का कलर चेंज ना हो जाए। थोड़े थोड़े देर में इसे चला लेना है। इसमें एक चम्मच हमें हल्का क्रश करके कसूरी मेथी डाल देना है और अभी हमें इसे वापस चला लेना है। इसे भूनने में लगभग तीन से चार मिनट का समय लगेगा। अभी आप देख सकते हैं मसाले भून चुके हैं। इसमें भुने हुए भिंडी को डाल देना है और अभी हमें इसे चला लेना है। मसाले में हमें भिंडी को दो से ढाई मिनट के लिए भुनना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम रखना है। भिंडी को भूनते हुए लगभग ढाई मिनट हो चुके हैं। भिंडी और मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अभी हमें इसमें डाल देना है पानी। हमें इसमें लगभग 300 सौ एमएल जितना पानी डालना है। इसे हमें चला लेना है। हमें इसे ढक कर पकाना है। इसे पकने में लगभग छः से सात मिनट का समय लगेंगे। इतने देर में सब्ज़ी अच्छे से पक जाएँगी। कढ़ाई का ढक्कन अभी हमें लगा लेना है। गैस का फ्लेम हमें मीडियम कर लेना है। इसे पकते हुए आठ मिनट हो चुके हैं। तो अभी आप देख सकते हैं, bhindi ki Swadisht Sabji बनकर तैयार है। आप इसे रोटी, चावल, पूड़ी, पराठा के साथ सर्व करें, सभी को काफ़ी पसंद आएँगे। हमारी वीडियो आपको थोड़ा सा भी हेल्पफुल लगा होगा तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, अपने फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में ज़रूर बताइएगा ये bhindi ki sabji आपको कैसे लगे, आपके फैमिली वालों को कैसा लगा। Thank you for watching.